जब आप भारत की विरासत की बात करते हैं तो मेरे दिमाग में बप्पा रावल आते हैं, मेरे दिमाग में महाराणा उदय सिंह आते हैं, मेरे दिमाग में महाराणा प्रताप आते हैं, मेरे दिमाग में अलाउद्दीन खिलजी नहीं आता, मेरे दिमाग में बाबर नहीं आता, मेरे दिमाग में अकबर नहीं आता। मैं इसका क्या करूँ? अमृत मंथन जब होगा अमीश, तो सिर्फ़ अमृत नहीं निकलेगा, थोड़ा सा विष भी निकलेगा। लेकिन हमें उस विष से घबराना नहीं चाहिए, हमें उसका सामना करना चाहिए। एक बार आँखें खोलने की ज़रूरत है, अपने इतिहास की तरफ़ देखने की ज़रूरत है कि जो हमारा अतीत है, उसको कैसे अलग अलग टाइम पे अलग अलग कालखंड में अलग अलग लोगों ने अपने फ़ायदे के लिए ट्विस्ट एंड टर्न किया और कैसे हम उसका शिकार बनते गए। मुझे फ़िल्म बहुत पसंद है मुगल आज़म। अच्छा ड्रामा है, अच्छी कहानी है, लेकिन जो दिखाया गया है उसका सच्चाई से कोई लेना देना दूर दूर तक नहीं है। हमारी प्रॉब्लम यह है कि उस जनरेशन से लेकर आज तक जो हमें पर्दे पे दिखा दिया गया, हमने इसको सच मान लिया। हमने कभी इतिहास के पन्ने पलटने की कोशिश नहीं की। हमने द ग्रेट मुगल मान लिया और यह नहीं सोचा कि जिसको हम द ग्रेट मुगल कह रहे हैं, ये वही आदमी है जो आगरा के किले के सामने मीना बाज़ार लगवाता था और लड़कियाँ जाके पसंद करता था, अपने हरम में भेजता था। और फिर आप गलती करते हैं कि एक फ़िल्म बनाते हैं जिसका नाम है जोधा अकबर। मतलब जोधा अकबर, आप उसे लव स्टोरी की तरह प्रेजेंट करते हैं कि ये बड़ी शाश्वत प्रेम कथा है जोधा अकबर। वो तीसरी पत्नी थी, अगर यहाँ भी बात रुक जाती तो हम मान लेते कि चलो, अच्छी लव स्टोरी थी। तीसरी पत्नी के साथ अकबर ने ज़िंदगी भर शादी का पवित्र बंधन निभा दिया। जोधाबाई के बाद नौ शादियाँ की हैं। कुछ इतिहासकार ये भी मानते हैं कि तकरीबन 36 शादियाँ की थी अकबर ने। ये कौन सी मोहब्बत थी? ये कौन सी मोहब्बत थी जो कभी रुकी ही नहीं? ये कौन सी मोहब्बत थी कि पंद्रह में अकबर जोधाबाई से विवाह करते हैं और 21 जून 1576 को पूरा मालवा उजाड़ देते हैं, बाज बहादुर को मार देते हैं, रानी रूपमती खुदकुशी कर लेती हैं, क्योंकि रानी रूपमती के रूप का वर्णन सुन के यह आदमी पागल हो गया था। अकबर के बारे में ये सुनते रहते हैं कि भेष बदल के घूमते रहते थे। भेष बदल के घूमते थे, क्यों घूमते थे? भेष बदल के प्रजा का हालचाल जानने के लिए घूमते थे? ये तो झूठा इतिहास है जो हमें पिलाया गया है। सच यह है कि भेष बदल के हंटिंग ग्राउंड में घूमते थे वो, शिकार करने के लिए घूमते थे कि किसका शिकार करें। और ऐसा ही एक दिन था, इतिहासकारों ने लिखा है, जब अकबर रात के वक्त भेष बदल के घूम रहे थे और एक जगह नुक्कड़ नाटक चल रहा था। तो उस नुक्कड़ नाटक में जो कलाकार था, वो रानी रूपमती की सुंदरता का वर्णन कर रहा था कि कैसे दुनिया में रानी रूपमती से ज़्यादा सुंदर कोई और नहीं है। अकबर उस समूह में जो वो नाटक देख रहा था, वहाँ खड़े हो गए और सुनते रहे बहुत देर तक। और उनके दिमाग में इस तरह रानी की खूबसूरती का नशा छाया कि उन्होंने अगले दिन अपनी फौजों को, जो उनके सौतेले भाई थे, जो उनकी दाई के पेट से पैदा हुए थे, सौतेला तो नहीं, पर भाई मानते थे उनको। उनको आदेश दिया कि तुम जाओ और रानी रूपमती को उठा के लाओ। रानी रूपमती को लाने की, वो सती थी, रानी रूपमती थी, बाज बहादुर बहुत बहादुर थे।
जी।
इन लोगों ने सरेंडर नहीं किया और अकबरी फौजों ने पूरा मालवा तहस नहस कर दिया। वो मालवा जो साहित्य का, संगीत का, लिटरेचर का, अदब का गढ़ था, जहाँ कोई बुराई ही नहीं थी। मैं ये कह दूँ, अगर एक जो परफेक्ट स्टेट होता है, परफेक्ट ऑर्डर में स्टेट होता है, मालवा ऐसी जगह थी। अकबरी फौजों ने सब बर्बाद कर दिया। यह जोधाबाई से शादी के तकरीबन चौदह साल बाद की घटना है। तो अकबर तो कहीं रुका ही नहीं। जब तक जिया अपनी हवस, अपनी वासना का पुजारी बना रहा। आप उसे मेरा हीरो ना बताएँ। आपने आज तक बताया, मैंने आज तक मान लिया, अब मैं नहीं मानूँगा, अब मैं जाग चुका हूँ और मेरे साथ करोड़ों हिंदुस्तानी जाग चुके हैं। जब हमें बताया जाता है कि हम इतने साल मुगलों के गुलाम रहे, अरे ये तो जो सिलेबस में पढ़ाया गया है वो झूठ है। हमें कभी ये क्यों नहीं पढ़ाया गया कि हमीर सिंह ने, महाराजा हमीर सिंह ने मोहम्मद बिन तुगलक को छह महीने बंदी बना के रखा? ये चैप्टर में कहां है? कौन सी टेक्स्ट बुक में ये पार्ट है? हमें क्यों नहीं बताया गया कि महाराणा कुंभा ने खिलजी को महीनों कैद में रखा? हमें क्यों नहीं बताया गया कि महाराणा सांगा ने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को खटोली के युद्ध में पराजित किया और बुरी तरह पराजित किया? हमें सातवीं सदी क्यों नहीं गिनवाई जाती जब बप्पा रावल ने मोहम्मद बिन कासिम को ईरान तक दौड़ा दौड़ा के मारा था? ये सब हमें नहीं पढ़ाया जाता, क्योंकि जब हमें ये पढ़ा दिया जाएगा फिर तो
हमें तो पढ़ाया जाता है कि भारत में मुगलों का राज था, जबकि उनकी सल्तनत तो भारत की सल्तनत नहीं थी, दिल्ली सल्तनत थी, यानी कुल मिलाकर दिल्ली के इर्द गिर्द राज करते थे।
अगर आप, अगर आप महाराष्ट्र की तरफ देखें तो छत्रपति शिवाजी महाराज का डंका बज रहा था, उनकी तलवारों के आगे किसी की मजाल नहीं थी आके खड़ा हो जाए। अगर आप साउथ की तरफ जाएं तो वहां के एम्पायर जो थी, जो वहां के राजा थे, वो बड़े मजबूत थे। राजस्थान कभी ये पूरी तरह ले ही नहीं पाए, गुजरात की तरफ ये पहुंचे ही नहीं। हम कहां की बात कर रहे हैं? क्या मजाक है ये? कौन सी सल्तनत और कौन सा मुगल साम्राज्य? जब हम एक वर्ड यूज करते हैं ना, the Mughal of music, the Mughal of this, the Mughal of business, पहली बात तो ये सोच बदल दीजिए, क्योंकि ये सिर्फ भगोड़े थे और ये बाद में लुटेरे थे। इनकी तीसरी कोई पहचान नहीं है, भगोड़े और लुटेरे। तीसरी पहचान जो दी है वो इस देश ने दी है और हमारी नपुंसकता ने दी है, क्योंकि हम चुपचाप सुन गए और सह गए।